हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma जी की विद आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। mppsc crash course के आज हम इक्यावनवीं क्लास पढ़ने वाले हैं और आज का हमारा टॉपिक है रोग और स्वास्थ्य। और मैं दो कोर्सेज चल रहे हैं mppsc के, एक mppsc pre mission का और mppsc pre crash course का। ये जो क्रैश कोर्स है mppsc का, इसमें मैं अपने नोट्स जो होते हैं, मेरे नोट्स के अंतर क्या है उससे पढ़ाती हूँ। मतलब इसमें मेरे जो बुकलेट है सोलह बुकलेट, उनसे मैं पढ़ाती हूँ। बाकी मिशन में मैं आपको टॉपिक वाइज G.k कराती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके पहले की वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा, वहाँ आपको इसकी पचास वीडियो मिल जाएंगी। फ्रेंड्स, ये हमारे भारत और विश्व की यादें हैं और ये मध्य प्रदेश की यादें हैं। आप मुझे इसको व्हाट्सअप करके भी परचेस कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से भी Instamojo के द्वारा भी इनको परचेस कर सकते हैं। इसमें पूरा साल भर का करंट कवर किया गया है और बहुत आसान तरीके से ये कवर किया है। ये पाँच हज़ार वन लाइनर है और ये विज्ञान है। इसी तरह फ्रेंड्स, ये हमारे प्रीलिम्स की सोलह बुकलेट है जिसमें आपको प्रीलिम्स के नोट्स मिलेंगे। और ये जो आप आज मैं आपको जो पढ़ाऊँगी, ये ये वाली जो बुकलेट है विज्ञान की, unit-7 की, unit-7 की बुक में से मैं आपको ये पढ़ाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रोग और स्वास्थ्य, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहला क्वेश्चन है इसका कि रक्त क्या होता है? तो रक्त एक संयोजी ऊतक होता है। रक्त क्या है? रक्त एक संयोजी ऊतक है। हीमोग्लोबिन क्या है? तो मानव रक्त में पाया जाने वाला एक पदार्थ है। हीमोग्लोबिन क्या है? मानव रक्त में पाया जाने वाला पदार्थ है। ये टेढ़ा आड़ा इसलिए आया क्योंकि मैंने मेरी जो मेरी जो नोट्स है उनका फ़ोटो लेके आपके लिए लेके आई हूँ, तो ये पिक्चर थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है। हीमोग्लोबिन क्या है? मानव रक्त में पाया जाने वाला एक लाल पदार्थ है। मानव मूत्र का जो पीला रंग होता है वो किस वर्णक के कारण होता है? तो मानव मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम के कारण होता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा, किसके कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण। नेक्स्ट है, बेरियम मील का उपयोग किस प्रयोजन के लिए करते हैं? तो आहार नलिका के एक्सरे के लिए, आहार नलिका में एक्सरे करते हैं कि कोई अवरोध तो नहीं हुआ है बीच में, ये जानने के लिए हम बेरियम मील का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलोजन किसका मुख्य घटक है? कोलोजन स्किन का प्रमुख घटक है। कोलोजन किसका मुख्य घटक है? कोलोजन जो है वो स्किन का घटक है। किसका? स्किन का। नेक्स्ट है, मनुष्य शरीर में सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा होता है? तो दंत वल्क या एनेमल। मानव शरीर का सबसे कठोरतम पदार्थ जो दांतों में एनेमल पाया जाता है, दांतों के ऊपर के जो वल्क होता है वो एनेमल मानव शरीर का सबसे हार्डेस्ट पदार्थ है, सबसे कठोरतम पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में खून की कृत्रिम शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? जब भी शरीर में ब्लड चला ख़त्म सा हो जाता है या आपने देखा होगा किडनी ख़राब हो जाती है, किडनी ख़राब हो जाती है तो ब्लड किडनी के द्वारा ही जो रक्त होता है वो शुद्ध होता है और फिर रक्त जो है शुद्ध नहीं हो पाता है, तो आ, क्या करता है कि तो उसको डायलिसिस पे रखा जाता है। तो कृत्रिम शुद्धिकरण की प्रक्रिया को बोलते हैं हीमोडायलिसिस।
कृत्रिम शुद्धिकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हीमोडायलिसिस कहलाती है। डायलिसिस किससे संबंधित है? डायलिसिस वृक्क से संबंधित है। डायलिसिस किससे संबंधित है? डायलिसिस वृक्क मतलब किडनी से संबंधित है। वृक्क या किडनी का भार कितना होता है? 150 ग्राम होता है। वृक्क या किडनी का भार कितना होता है? 150 ग्राम होता है। फ्रेंड्स, इसी प्रकार मेरे नोट्स इसी सरल तरीके से कवर किए गए हैं ताकि पढ़ने में आपको आसानी हो। बुद्धि का मानव मस्तिष्क में केंद्र कहाँ होता है? सेरेब्रम में। बुद्धि का मानव मस्तिष्क में केंद्र कहाँ होता है? सेरेब्रम में होता है। किसकी गति गतिविधियों को दर्ज करने के लिए ईसीजी का प्रयोग किया जाता है? तो हृदय की गतिविधियों को दर्ज करने के लिए ईसीजी का प्रयोग किया जाता है। किसकी गतिविधियों को दर्ज करने ईसीजी का प्रयोग करते हैं? हृदय का हृदय की गतिविधियों को दर्ज करने ईसीजी का प्रयोग किया जाता है। यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक होता है? यूरिया वृक्क के द्वारा रक्त से पृथक होता है। यूरिया किसके द्वारा रक्त से पृथक होता है? वृक्क के द्वारा होता है। अपोहक किसके कार्य संपादन हेतु प्रयुक्त होता है? अपोहक वृक्क के संपादन हेतु प्रयुक्त होता है। अपोहक जिसके कार्य संपादन हेतु प्रयुक्त होता है, अपोहक का यूज़ हम जो करते हैं वो किसके लिए करते हैं? वो वृक्क के लिए या किडनी के लिए करते हैं। उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने यह खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। तो मलेरिया जो होता है हमको पता है प्लाज्मोडियम की जो जातियां हैं उससे होता है। प्लाज्मोडियम एक परजीवी होता है, उससे होता है। लेकिन ये किसने बताया था कि मर्जी जो मलेरिया होता है वो प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है? तो ये बताया था सर रोनाल्ड रॉस ने। किसने बताया? सर रोनाल्ड रॉस ने बताया। रेबीज किसके द्वारा होता है? रेबीज जो कि कुत्ते के काटने से होता है। जैसे ही कुत्ता काटता है तो एक वायरस हमारे शरीर में इंजेक्ट हो जाता है जिसके कारण रेबीज हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस रक्त समूह का व्यक्ति किसी भी रक्त समूह का रक्त ग्रहण कर सकता है? तो ए बी, जो ए बी ब्लड ग्रुप जिसका होता है, देखिए मेनली चार ब्लड ग्रुप होते हैं, A B, A B and O. तो जो ए ए बी होता है वो ए से भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है और ओ से भी ले सकता है। तो किसी कौन सा ऐसा होता है जो सबसे ले सकता है? ए बी रक्त समूह। इसके अलावा ओ जो होता है वो डोनर होता है यूनिवर्सल, वो ए को भी दे सकता है, बी को भी दे सकता है, ए बी को भी दे सकता है, लेकिन ले केवल ओ से सकता है। किस शारीरिक प्रक्रम से थ्रोम्बिन का संबंध होता है? थ्रोम्बिन विटामिन के से संबंधित होता है, मतलब रक्त जमाव से। थ्रोम्बिन का संबंध किससे होता है? रक्त जमाव से होता है। महिलाओं में मासिक धर्म कितने दिन पश्चात आता है? 28 दिन बाद। महिलाओं में मासिक धर्म कितने दिन बाद आता है? 28 दिन बाद आता है।
आदमी को प्रतिदिन कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? आदमी को प्रतिदिन तीन उनतालीस सौ किलो कैलोरी की आवश्यकता होती है। आदमी को प्रतिदिन कितने नॉर्मल आदि ज़्यादा परिश्रम करता है तो बयालीस सौ ज़रूरत होती है। महिलाओं को प्रतिदिन कितनी होती है? चौबीस सौ। ये दोनों याद रखिएगा, उनतालीस सौ और चौबीस सौ। मांसपेशियों में कौन सा अम्ल जमा होने के कारण थकान हो जाती है? आपने देखा होगा कि कभी आप बहुत ज़्यादा हार्डली वर्क करते हैं या दौड़ते हैं, या छोटे में आपने देखा होगा जब आप दौड़ते थे, खेलते थे, एकदम आपकी बहुत ज़्यादा हाफ भरने लगती थी, थक जाते थे यार, आप ज़्यादा चलते हो, कोई भारी चीज़ उठा लेते हो तो एकदम हाफ भरने लगती। तो वो क्या होता था, एक शरीर का जो अम्ल होता है वो लैक्टिक अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है और लैक्टिक अम्ल के कारण थकान हो जाती है। चौबीस घंटे में कितने लीटर मूत्र का उत्सर्जन होता है? तो चौबीस घंटे में शरीर से लगभग दो लीटर मूत्र का उत्सर्जन हो जाता है। कौन सी क्रिया शरीर का तापमान नियंत्रित करने के लिए आवश्यक है? स्वेदन क्रिया। स्वेदन क्रिया मतलब उसमें से पसीना निकल जाता है, तो यह क्रिया शरीर का तापमान नियंत्रित करने के लिए आवश्यक होती है। कौन सी? स्वेदन। आयोडीन किस हार्मोन में मिश्रित होता है? आयोडीन थायरोक्सिन में मिश्रित होता है। किसमें? थायरोक्सिन में। नेत्रदाता में, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? तो नेत्रदान में दाता की आंख के कॉर्निया को प्रतिरोपित किया जाता है। किसको? कॉर्निया को प्रतिरोपित किया जाता है। सामान्यतः निषेचन होता है डिंब वाहिनी नली में। सबसे अधिक अपवर्तनांक वाला आंख का अंग कौन सा है? जिसका सबसे ज़्यादा अपवर्तनांक होता है वो है लेंस। गलसुआ एक वायरल रोग है जो सूजन पैदा करता है कहाँ पे? कर्णमूल में या पैरोटिड ग्रंथि में। मानव रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज़ क्या होते हैं? एंटीबॉडीज़ प्रोटीन होते हैं। नवजात शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? तीन सौ। मानव की अगर पूछा जाए तो दो सौ छह होती हैं, लेकिन बच्चे में छोटी छोटी बहुत सारी हड्डियां हो जाती हैं तो वो तीन सौ होती हैं। हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण घटक है किसका? आरबीसी का। शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाने पर कौन सा रोग हो जाता है? रक्त क्षीणता, मतलब रक्त की कमी। इंसुलिन क्या है? इंसुलिन एक हार्मोन है। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है तंत्रिका कोशिका। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। आपको अच्छे लगे हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, ये हमारे मध्य प्रदेश कांस्टेबल के नोट्स है, जिसमें आपको ये छः बुकलेट मिलेंगी। एक आपको बार ग्राफ मिलेगा। बार ग्राफ क्योंकि कांस्टेबल और एसआई में बार ग्राफ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक लगभग दो से तीन हज़ार प्रश्न आपको विज्ञान के मिलेंगे, देन गणित के मिलेंगे और आपको तर्क शक्ति मिलेगी, mp gk मिलेगा और G.k मिलेगा। तो आप अगर ये पुलिस कांस्टेबल के नोट्स लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये हमारा वीडियो था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।